और अब शुरू होने जा रहा है देश का सबसे बड़ा मुकदमा Aap Ki Adalat. Aap Ki Adalat में आज हम मुकदमा चलाएंगे फिल्म स्टार Emran Hashmi पर। Aap Ki Adalat में आज जनता की ओर से जज होंगे दिल्ली पब्लिक स्कूल के प्रिंसिपल डॉक्टर विनय कुमार और जनता की ओर से मुकदमा चलाएंगे जनता के वकील Rajat Sharma.
नमस्कार, Aap Ki Adalat में आपका स्वागत है। अगर मैं आपसे कुछ ऐसे बड़े बड़े शब्द कहूं, मैं आपसे कहूं मर्डर, मैं आपसे कहूं जहर, मैं आपसे कहूं गैंगस्टर, मैं आपसे कहूं बैड बॉय, तो शायद आप लोग कहेंगे सीरियल के सर। मैं कहूं सीरियल के सर तो आप कहेंगे Emran Hashmi. Aap Ki Adalat में आज हमारे मेहमान हैं Emran Hashmi.
Film star Emran Hashmi Aap Ki Adalat में हाजिर हो।
इमरान, इतनी सीटियां क्यों बज रही हैं आपको देख के?
मैंने ऐसे एक फ्लाइंग किस मारी, इसलिए आई थिंक सीटी बजा रहे हैं।
और मैं देख रहा हूं कि ये सीटियां बजाने वालों में लड़कियां ज्यादा हैं।
अच्छी बात है ना, लड़कियां ज़्यादा हैं तो बहुत अच्छी बात है। प्रॉब्लम तब होती है जब लड़के ज़्यादा होते हैं।
इससे पहले कि आज का मुकदमा शुरू करें, आज के जज डॉक्टर विनय कुमार की इजाजत चाहेंगे आज का मुकदमा शुरू करने के लिए।
जी, आपको इजाजत है, कोर्ट की कार्रवाई शुरू करें।
और इससे पहले कि इल्जामात और सवालात का सिलसिला शुरू करें, Emran Hashmi पर हम जनता की तरफ से मुकदमा चलाएं, एक नजर डालेंगे Emran Hashmi की बैकग्राउंड पर।
आवारापन, ढूंढा सुख, मिला दर्द, अकेलापन, एक लंबी तलाश।
Emran Hashmi हिंदी फिल्मों का वो शरारती बदमाश लड़का है जिससे दर्शक इंटरवल के पहले नफरत करता है, लेकिन फिल्म के खत्म होते होते उससे प्यार करने लगता है।
ये मुझसे नहीं होगा,
Emran Hashmi ने अपनी नई फिल्म आवारापन में इस इमेज को बदलने की कोशिश की है।
मेरी जान इतनी सस्ती नहीं है। मलिक साहब मेरा इंतजार करना, मैं आ रहा हूं।
तेरा मेरा रिश्ता
अपनी फिल्मों में किसिंग सीन्स के लिए मशहूर Emran Hashmi का इस फिल्म में किस करने का कोई सीन नहीं है। Emran Hashmi ने अपने चार साल के फिल्म करियर में 16 फिल्मों में काम किया। मर्डर, जहर, आशिक बनट के फेवरेट एक्टर Emran Hashmi Aap Ki Adalat में जनता के इल्जामात की सफाई देने के लिए हाजिर हैं।
मैंने मौत को बहुत करीब से देखा है। किसी और की जिंदगी के लिए मरना ही मेरी मंजिल है।
तो मुकदमा शुरू होता है Aap Ki Adalat में। पहला इल्जाम फिल्म स्टार Emran Hashmi पर।
Aap Ki Adalat में Emran Hashmi पर इल्जाम है कि ये गुड बॉय हैं, पर हर फिल्म में बैड बॉय बनते हैं।
इमरान, आपकी बैकग्राउंड मैंने देखी, आप अच्छे भले खानदान के हैं, आप पढ़े लिखे हैं, लेकिन आपकी फिल्मों के नाम देखें, मर्डर, जहर, गैंगस्टर, किलर,
आवारापन।
कोई ढंग का नाम नहीं मिला आपको अपनी फिल्मों के लिए।
भाई आप प्रोड्यूसर से पूछिए, भट्ट साहब से पूछिए। एक्चुअली भट्ट साहब के काफ़ी सारे नाम हैं जो आप कह रहे हैं ना, जिन जो नाम उसमें आधे नाम भट्ट साहब ने लिखे हैं और उनके आइडिया के नाम है।
आपकी दूसरी कैटेगरी की फिल्में बताता हूं। आशिक बनाया आपने, जवानी दीवानी,
अक्सर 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 ठीक है ना, थोड़ा डिसेंट है, डिसेंट है
आपकी आपकी 16 फिल्मों में से एक नाम ठीक निकला है,
जी। एक्चुअली क्या है ना कि जैसे आपने कहा कि एक गुड बॉय, मैं थोड़ा बहुत तो शरारती हूँ मैं बचपन से, लेकिन एक कम्प्लीटली जब मैं ऑफिस में आया था, जब काम शुरू किया था भट्ट साहब के साथ, जब विशेष के साथ काम शुरू किया था, तो तभी बहुत सहमा हुआ, बहुत ही बहुत ही फोकस था काम पे। कहीं भट्ट साहब को उस खामोशी में लगा कि हाँ ये शरारती है, कहीं कुछ दिखा नहीं रहा है। और एक पहले स्क्रीन टेस्ट में उनको पता चल गया कि ठीक है ये आ, काम कर सकता है। और पहली फिल्म फुटपाथ, वो भी कुछ अजीब नाम है, अजीब उसी उसी तरह का नाम है।
इसी तरह की थी। जी हाँ।
आ, कहीं उनको लगा कि वो एक जो स्ट्रीक है मुझ में, वो एक नॉटी स्ट्रीक है, वो उसको कहीं आप आ, वो कैप्चर करके उसको एक्सप्लॉइट करके कहीं उसका
ये इमरान, आप नॉटी स्ट्रीक कहेंगे कि हर फिल्म में आप किसी दूसरे की बीवी की जिंदगी में दूसरे मर्द होते हैं?
या फिर हम देखते हैं कि किसी दूसरे की ज़िंदगी में, किसी दूसरे की बीवी की ज़िंदगी में आप घुस जाते हैं।
<laughs> ये तो एंटरटेनिंग बात होती है इन फिल्मों की। I think पहली बार कहीं कमर्शियल सिनेमा में मर्डर फिल्म के साथ हमने उस उन किस्म के सीन्स फिल्माए थे जो मैं भी बहुत डर गया था जब हम शूटिंग कर रहे थे। अनुराग बासु पहली बार वो फिल्म, मल्लिका तो काफ़ी I think उस प्रो हो गई थी, उन, उन्होंने उससे पहले एक फिल्म की थी, तो झिझक थी और वो डर भी था, लेकिन हमें लगा कि कहीं this is a completely different kind of cinema जो शायद कमर्शियल दायरे में आज तक दिखाया नहीं गया है। तो हमें लगा कि वील एक्सप्लॉइट ये जो जो बैड बॉय स्ट्रीक है, मर्डर के बाद फिर जहर आई, वो सक्सेस हुई, तो उसके बाद आशिक बनाया आपने, तो ये तो I think hit film अगर को, कौन कौन नहीं चाहता है। अगर बॉक्स ऑफिस पर आपकी फिल्म चलती है तो आप उस बात को एक्सप्लॉइट करोगे और ऑडियंस कुछ देख, आप I am sure सब लोगों को ये रोल्स और इन किस्म की फिल्में अच्छी लगती हैं। हाँ, तो
और आप कह रहे हैं कि कुछ थोड़ी मुश्किल हुई थी आपको इस तरह के रोल करने, रोल करने में शुरू शुरू में।
डेफिनेटली I think वो मेरी सेकंड फिल्म थी मर्डर, और तभी मैं इतना एक्सपोज भी नहीं हुआ था इस लाइन में, और फुटपाथ ज़्यादा चली भी नहीं थी बॉक्स ऑफिस पे। I think definitely commercial film के दायरे में अगर ये सीन्स पहली बार हम दिखा रहे थे तो थोड़ी झिझक थी, तो लग रहा था कि क्या ऑडियंस इसे इस बात को एक्सेप्ट कर पाएगी कि नहीं रिलीज़ तक। फिर रिलीज़ के बाद हमें पता चला कि बम्पर जो ओपनिंग लगी है इस फिल्म को, तो डेफिनेटली एक ऑडियंस में एक, एक किस्म की भूख, एक चाह है ऐसी फिल्में देखने की जो कमर्शियल है, सिर्फ इन सीन्स के आधार पे।
देखिए, ऑडियंस में भूख है चाय से सीन देखने की, लेकिन लोग कहते हैं कि आप में भी बहुत चाय से किसिंग सीन करने की।
नहीं, मैं मैं ना तो इन फिल्मों में ये सीन्स ऐड करता हूँ। देखिए, ये ये डायरेक्टर का डिसीजन होता है, प्रोड्यूसर का डिसीजन होता है। हम एक्टर, ऐसा नहीं है कि किसिंग सीन है तो Emran Hashmi you know बहुत एक्साइटेड है उस दिन पे सीन करते वक्त।
देखिए, आप अपनी सारी फिल्मों के सब्जेक्ट देख लीजिए। मर्डर में एक्स्ट्रा मैरिटल रिलेशंस हैं, जहर में भी, अक्सर में भी, कलयुग में आप ब्लू फिल्म की सीडी बेचने वाले का रोल करते हैं,
अजीब कैरेक्टर्स हैं, बहुत अजीब। लेकिन वो लेकिन ये मुझे इन कैरेक्टर्स इन कैरेक्टर्स को प्ले करते हुए बहुत मज़ा आया।
और आप कह रहे हैं कि मैं बहुत सीधा सीधा आदमी हूँ।
I think ये जो एक टिपिकल गुडी गुडी जो एक इमेज होता है हीरो का, इससे पहले फिल्म इंडस्ट्री में जो टिपिकल राइटियस किस्म के हीरोज़ होते हैं, वो मुझे कहीं लगा कि I have to do something different. तभी मेरा एक या तो एक एक कह सकते हैं इमेज बनेगा या एक अप, अपना मार्क बना पाऊंगा।
लेकिन ऐसे रोल आपने किए जो नॉर्मली विलन करते हैं। अगर गुलशन ग्रोवर को लगता होगा कि भाई मैं भी किसी दिन हीरो बन सकता हूं इस तरह के रोल करके।
जी जी।
I think अभी हमारी इंडस्ट्री में कहीं एक बदलाव आया है, एक मल्टी डिमेंशनल कहीं विलन उभर के आया है, जहाँ पे जो हीरोज़ भी हैं विलन के रोल्स कर रहे हैं and they very successful at it. I think that is a very good thing, क्योंकि अभी विलन जो है वो टिपिकल जो पुरानी फिल्मों में जो मोगैम्बो या गब्बर सिंह उन किस्म के विलन्स होते थे, अभी अभी वो नहीं है। I mean there are normal simple people, जैसे हमने मैंने गैंगस्टर के रोल में प्ले किया था, सडनली एक क्लाइमैक्स में अलग किस्म का इंसान निकलता है क्लाइमैक्स में। तो मुझे उस बात को लेकर I think that was very fulfilling कि एक दो घंटे के लिए मुझे ऑडियंस को फूल करना था उस फिल्म में और एंड में वो विलन निकलता है। तो that is the changing face of the villain I think in our cinema, और मुझे बहुत पसंद है। और ये मेरा नीश जो था इससे पहले, मुझे लगा कहीं ठीक है ये अभी थोड़ा ज़्यादा ही हो गया है, अभी मैं चेंज करके जैसे आपने कहा आवारापन में आ, मैंने कुछ अलग किया।
आवारापन की बात मैं करूंगा बाद में, लेकिन ये जानना चाहता हूं आपसे कि आपका नाम सीरियल किसर क्यों पड़ा?
लंबी कहानी है। एक्चुअली एक uh, <laughs> दोनों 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 एक्चुअली ये इमेज कॉन्शियसली मैंने खुद बनाया था, क्योंकि uh, जब मर्डर चल गई थी, जहर चल गई थी, तो कहीं एक शूटिंग के दौरान हम एक्चुअली मॉरिशस गए थे और वहाँ मेरे दोस्त लोग आए थे वहाँ पे शूटिंग के वक्त ऐसे ही वक्त बिताने के लिए, और वहाँ मुझे एक दोस्त, मेरे एक दोस्त को एक टी शर्ट मिल गया था सीरियल किसर के नाम से, पीछे एक ग्रीन टी शर्ट था जिस पर सीरियल किसर लिखा हुआ था।
लंबी कहानी है, लंबी किसेज हैं।
तो मैंने कहा कि ये टी शर्ट मुझे दे दो, only only one person can wear it, it can be me, और ये टी शर्ट और कोई इस देश में है नहीं जो पहन सकता है। तो उसने कहा मैं नहीं दूंगा तुमको, क्योंकि अगर तुम पहनोगे तो अगर इसके बाद फिल्म रिलीज़ हो जाएगी, प्रोमो से लोग देखेंगे, तो जब मैं बाहर निकलूंगा इस टी शर्ट के साथ तो लोग बोलेंगे ये Emran Hashmi को कॉपी कर रहा है। तो एनीवेज मैंने जाके उससे टी शर्ट चुरा ली और मैंने जाके सेट पे जाके पहन लिया। बीच पे हम शूटिंग कर रहे थे जवानी दीवानी की, और तभी वहाँ से वो शॉट के बाद I think वो शॉट सीरियल किसर का जो मैं जहाँ पे टर्न करता हूँ उसके बाद एक टैग लग गया सीरियल किसर, पता नहीं कौन कौन से नाम, किंग ऑफ किसेस, अलग अलग नाम।
आप कह रहे हैं कि आपने इस तरह की टी शर्ट पहनी और सीरियल किसर का नाम आपके ऊपर लग गया, लेकिन जो फिल्मों में आपने किया, मर्डर में Mallika Sherawat के साथ जो किया, तुमसा नहीं देखा में दिया मिर्जा के साथ जो किया, जहर में उदिता गोस्वामी के साथ जो किया, और किलर में खत्म ही नहीं हो रही,
जी जी, बहुत लंबी लिस्ट है, पता है, ख़त्म ही नहीं हो रही है। आ,
और सिर्फ दोष दे रहे हैं आप एक बेचारी टी शर्ट को।
<laughs> नहीं देखिए, ये एक डायरेक्टर का कहीं I think इसमें बहुत बड़ा हाथ है। ये आप मुझे इस ये जो इल्ज़ाम है मुझ पर लगा रहे हैं, ये डायरेक्टर्स पर जाना चाहिए। कहीं उन्होंने मुझे कन्विंस भी किया है। हर पिक्चर से पहले मैं पूछा था कि क्या मुझे ये सीन करने की ज़रूरत है, प्लीज़ बताओ मुझे, क्योंकि ये थोड़ा ज़्यादा हो रहा है, बार बार कर रहा हूँ मैं।
किसी हीरोइन ने आपको नहीं कहा कुछ ज्यादा हो रहा है ये?
एक्चुअली हीरोइंस हीरोइंस बहुत डरती हैं क्योंकि मैंने ख़ास करके न्यू कमर्स के साथ काम किया है, तो <clears throat> उनका ये इमेज इमरान हाश्मी का है। आई I mean mean, पांचवी फिल्म के बाद जो जिन न्यू कमर्स के साथ काम किया था मैंने, तो उनको सेट पे आने से पहले लगता था ओह इमरान हाश्मी हवा है, पता नहीं पागल किस्म का आदमी होगा। <laughs> तो ये इमेज जो है उनके दिमाग में भी था। और but I am I am very comfortable to work with. और एक
देखिए बाकी लोग हमने देखा जिन्होंने किस किया, मीका ने राखी सावंत क्योंकि मुसीबत में फंस गए, रिचर्ड गे ने शिल्पा शेट्टी को किस किया, मुसीबत में फंस गए, और आप किस कर कर के आगे बढ़ रहे हैं।
अच्छी बात है ना, अच्छी बात है। It's it's good to kiss and get paid for it. तो I don't think कोई uh, आदमी इस बात से कोई कभी कंप्लेन uh, करेगा, I don't think so.
मैंने ये भी सुना कि आपने इंडस्ट्री में ये फैला दिया कि जिस लड़की को, जिस हीरोइन को इमरान हाशमी किस करेंगे वो सक्सेसफुल हो जाएगी।
नहीं, ऐसी बात मैंने स्प्रेड नहीं की है।
ये देखिए अखबार में छपी हुई मेरे पास क्लिपिंग है, ये 15 जून 2007 का, इमरान के चुंबन का कमाल।
नहीं, मैंने डायरेक्टली ये बात नहीं कही है। I think जो जिन लड़कियों के साथ काम किया है, सिर्फ ये सीन्स नहीं है, उनमें एक कैपेबिलिटी है, टैलेंट है। सिर्फ इसके आधार पर नहीं कह सकते हैं कि ठीक है टैलेंट आगे बढ़ता नहीं है। I think सिर्फ एक किसके आधार पर नहीं कह सकते हैं कि फिल्म चलती है या कोई एक्ट्रेस या कोई एक्टर चलता है। और ऐसी बात नहीं है कि अगर एक्ट्रेस मेरे साथ काम करेगी तो डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल रहेगी। I think उनमें भी कुछ बात है, उनमें एक टैलेंट है, उनमें एक जज्बा है काम करने का। तो सिर्फ एक सीन के आधार पर ऑडियंस I I don't think एक एक्टर को या एक्ट्रेस को एक्सेप्ट करती है। तो मैं कभी ऐसा क्लेम मैंने I I don't think I made it. अगर किया होगा तो माफ़ी चाहता हूँ मैं।
चलिए अब को जनता माफ़ भी कर देगी, लेकिन जनता से पूछते हैं आपके इस किसिंग टैलेंट के बारे में लोग अगर कुछ पूछना चाहते हैं तो, जो लोग सवाल पूछना चाहते हैं।
आप इतने हॉट हैं, इसका क्या राज़ है?
पता नहीं, इससे पहले तो मुझे इस हॉट शब्द का मुझे मतलब पता नहीं है। मुझे कभी कभी ऐसे परसीव ही नहीं किया है कि मर्द लोग कभी हॉट हो सकते हैं, विमेन are hot. तो पता नहीं, I think जो फिल्में करता हूँ शायद उसकी वजह से एक हॉट इमेज बन गया है।
आप अपनी फिल्मों में दिखाते हैं कि दूसरे के वाइफ पर लाइन कैसे मारनी है।
अगर लोगों को ऐसा लगता है तो कोई एक शायद होगा, इसमें कुछ सच्चाई होगी।
नहीं, लेकिन आप ऐसी चीज़ें सिखा रहे हैं ना लोगों को।
नहीं, सिखा नहीं रहा हूँ। एक फिल्म के एंड में एक मैसेज भी है कि ये करना बुरी बात है और एंड में एक विलन को उसकी सज़ा मिलती है फिल्म के। ऐसा नहीं है कि मैं मलिका को लेकर भाग जाता हूँ एंड के।
आप दो घंटे तक लोगों को सिखाते हैं कि चीटिंग करना कैसे चाहिए, दो घंटे तक बताते हैं दूसरे की वाइफ पर कैसे लाइन मारना चाहिए, आखिर में जैसे हिंदी फिल्मों में पुलिस आ जाती है, आप एक अच्छे आदमी निकल जाते हैं।
वेल, वो एक I think एक रिडेम्पशन होता है कैरेक्टर का। I think हम सब, जैसे मैंने कहा कि अभी विलन्स मल्टी डायमेंशनल हो गए हैं, तो कहीं एक जो रियलिज्म होता है, हम सब अपनी ज़िंदगियों में कहीं गलती कभी कभी करते हैं और वो रियलिस्टिकली मेरे फिल्मों में डिपिक्ट होता है। एक कम्प्लीटली एक विलन नहीं है, ये एक ग्रे कैरेक्टर है जिसमें कुछ खामियां हैं, कुछ गलतियां करता है और उसको सुधारता भी है।
Aap Ki Adalat में Emran Hashmi पर इल्जाम है कि ये आलसी भी हैं और आवारा भी।
इमरान, ये बात सही है कि कॉलेज में आप पढ़ाई कम करते थे, आवारागर्दी ज़्यादा करते थे, क्लास में कम जाते थे, लड़कियों के पीछे ज़्यादा जाते थे?
जी, ये इस ये बहुत सच्ची बात है और I am sure ये बात भट्ट साहब ने आपको बताई होगी।
भट्ट साहब ने आपका पूरा कच्चा चिट्ठा मुझे बता दिया।
नहीं, ये बात सच है कि मैं मैं कॉलेज एक्चुअली पाँच साल गुजारे मैंने कॉलेज में। पता नहीं मैंने उस उन पाँच सालों में क्या किया कॉलेज में। मैं कभी कॉलेज ना तो अटेंड करता था ना लेक्चर्स अटेंड करता था। uh, मैंने एक्चुअली I think पूरे जो पाँच साल में तीन लेक्चर अटेंड किए थे, उनमें से दो बार बाहर निकाला गया था, टीचर ने बाहर निकाला था। एक तो मैं च्युइंगम चबा रहा था और एक बार मैं लेट आया था क्लास में। तो एक्चुअली टेक्निकली मैंने सिर्फ एक ही बार कॉलेज अटेंड किया है और uh, लेकिन कभी फेल नहीं हुआ मैं, uh, क्योंकि मुझे कहीं पता था कि मेरे माँ बाप ने कहीं पैसा डाला है और मुझे पास करना है। I have to live up to the expectations. और जहाँ तक कि आवारागर्दी का सवाल है, I think बस it's a fun thing. I think सभी यंगस्टर्स मज़ा लेते हैं कॉलेज।
और सिर्फ ये नहीं कि आपको कॉलेज में बाहर निकाला गया और कॉलेज में आवारागर्दी करते थे, आपको भेजा गया था शामक डावर की डांस क्लासेस में, वहां से भी आपको निकाल दिया गया।
जी जी। देखिए, पहले तो मैं एक बहुत बुरा डांसर हूँ, <clears throat> लेकिन उसके वजह से मुझे नहीं निकाला गया था, क्योंकि क्या था कि उनके क्लासेस में एक हमेशा एक समर कैंप होता था जो हर समर वेकेशन में होता था। तो मैं और मेरे कुछ दोस्त लोग जाते थे वहाँ पे, लेकिन हम वहाँ पे डांस सीखने के लिए नहीं जाते थे, कहीं पीछे खड़े रह के हम लड़कियों से मिलने के लिए जाते थे वहाँ पे। <laughs> तो वो एक्चुअली एक क्लास ख़त्म हो गया और क्या होता है कि हर क्लास के बाद आप बिगनर के बाद एक हायर लेवल पे जाते हैं, लेकिन क्या था हम वहीं अटक गए। तो अगले समर वेकेशन में हम वहीं थे बिगनर क्लास में, हम अगले आगे गए नहीं थे। तो एक बार शामक दावर जी आए क्लास में, उन्होंने पूछा कि तुम तो आगे जाने वाले थे, हम वहीं रह गए थे बिगनर में, तो उन्होंने निकाल दिया हमें क्लास से।
और मैंने सुना कि जब आपको भट्ट साहब ने असिस्टेंट डायरेक्टर का काम दिया तो भी आप पीछे कुर्सी पे बैठ के सोते रहते थे, काम में इंटरेस्ट नहीं लेते थे।
जी जी जी। मैं क्या मैं बहुत ही निकम्मा असिस्टेंट था। आ, मेरे साथ मेरे भाई जो हैं जिन्होंने आवारापन, जहर और कलयुग डायरेक्ट की थी, वो बहुत फोकस थे। आ, उन्होंने आ, उनका एक पहले से एक मकसद था कि उनको एक डायरेक्टर बनना है। मैं कॉलेज से निकल के मेरा मेरी ज़िंदगी में कोई दिशा नहीं थी। कहीं भट्ट साहब ने मुझे इस भटकते हुए इंसान को कहीं एक दिशा दी है। लेकिन सेट पे भी जब मैं जाता था तो हाँ, थोड़ा बहुत काम तो करता था मैं, लेकिन एक्चुअली भट्ट साहब ने मुझे काफ़ी वहाँ पकड़ा है सेट पे। कहीं मैं जब शॉट चल रहा होता था तो मैं कहीं फ़ोन पे था पीछे या कहीं लेटा हुआ था सोफे पे।
लेकिन I think मैं सीख रहा था। I don't think that I should be blamed for that.
कोई फ़ोन पे बात करते हुए सोफे पे लेट के लड़कियां देखते हुए कैसे सीख सकता है?
Well देखिए, बिगनिंग एक, एक बिगनिंग फेज था जिसमें मैं सीख रहा था असिस्टेंट असिस्ट
सच ये है कि भट्ट साहब ने आपको कान पकड़ के एक्टर बनाया, उन्होंने आपको एक तरह से हाउस अरेस्ट कर दिया कई महीने तक, समय जैसे कि जिसको कहते हैं आपको टॉर्चर किया।
टॉर्चर। यस, एक्चुअली भट्ट साहब की एक ट्रेनिंग होती है, एक, एक किस्म का एक धर्मशाला खोल रखा है उन्होंने। जब भी वो एक किसी नए कमर को ट्रेन कर रहे हैं तो उनके साथ एक कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ टाइम उनके साथ गुजारना पड़ता है, जहाँ पे वो आपकी, आपका इतना मजाक उड़ाते हैं और कहते हैं कि you are good for nothing, तुम कुछ नहीं कर सकते हो। तो they completely, completely breaks you down. तो वहाँ से you have to rise above that moment. और uh, भट्ट साहब के साथ I think footpath से पहले uh, तकरीबन छः महीने uh, मैं भट्ट साहब के साथ था स्क्रिप्टिंग के uh, वक्त, और uh, एक कंप्लीट एक चेंज मुझ में आ गया उसके बाद। ये कह सकता हूँ, ये ये कह सकता हूँ कि अभी लेज़ी नहीं हूँ मैं, पहले लेज़ी था, बहुत आलसी था, लेकिन भट्ट साहब को देखने के बाद कहीं मुझे वो एक इच्छा हुई कि मुझे अपनी ज़िंदगी में कुछ करना है।
वो जो छः महीने आपने गुजारे,
और मुझे बहुत स्ट्रेंज लगता था कि भट्ट साहब कभी सोते नहीं हैं, he is always या तो काम कर रहे हैं या you know phone पे हैं या कुछ किताबें पढ़ रहे हैं या you know उन, उनके जो इनपुट्स हैं कंपनी में। तो मुझे वहाँ से बहुत सीखने को मिला और that was an inspiration for me. मुझे लगा कि मुझे कुछ करना है।
आप कहने कि भट्ट साहब ने एक सोते हुए आदमी को जगा दिया, एक आलसी को एक्टिव बना दिया और एक नालायक को हीरो।
जी, ये कह सकते हैं। जी।
इमरान, ये सच है कि आपने कभी आलस की वजह से कोशिश नहीं की फिजिक बनाने की, एक्सरसाइज करने की, और आज भी आप जिम जाने से डरते हैं?
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। um, जिन फिल्मों में मैंने कहीं आ, अपना वेट लॉस भी किया है, क्योंकि आवारापन में एक अलग किस्म का लुक था, इसलिए मुझे उसमें वेट घटाना था। और इससे पहले भी मैंने वर्कआउट्स के लिए जाता था, तो मैं इससे कभी, इस चीज़ से कभी आ, मेरा आलसीपन कभी दिखा नहीं है। जब मैंने एक्टिंग शुरू की, जब मैंने फिल्में करना शुरू की मैंने, तो तभी मैंने I think मैं सोचा कि मुझे इतना काम करना है और डेफिनेटली एक कहीं ख़ुद के लिए एक नाम बनाना है। तो that was in that was out of the option. मुझे डेफिनेटली काम करना था और बहुत ही फोकस था मैं, अभी भी बहुत फोकस्ड हूँ मैं।
अब आपके आलस का, आपके आवारागर्दी का क्या हाल है?
अब कुछ ठीक हो गई जब से। <clears throat> देखिए, मैं ऑनेस्ट बात कहूँगा कि पहली दो फिल्मों में मुझे एक्टिंग में मज़ा नहीं आया, क्योंकि मैं बहुत ही रिलक्टेंट एक्टर था। मुझे एक्टर बनाया गया था, कहीं कंपनी के लोगों को लगा कि कहीं ये कुछ काम कर सकता है, लेकिन मुझे कभी ये इच्छा नहीं थी बचपन में कि मैं एक्टर बनूंगा, या वो एक साइकी में एक वो, वो ख्याल भी नहीं था कि कभी एक्टर बनूंगा। पहली फिल्म में भी मुझे बहुत प्रॉब्लम हुई एक्टिंग करने में, लेकिन क्रिटिकली अक्लेम वो फिल्म हुई और उसके बाद मर्डर भी हिट हुई, तो मुझे लगा कि हाँ, शायद मैं इसको एक ल्यूक्रेटिव करियर के हिसाब से देख सकता हूँ।
इसलिए I feel.
लेकिन आपके साथ तो आपके मामा जी थे, महेश भट्ट साहब थे, आप हर चीज़ में मामा जी का कुर्ता पकड़ के आगे चलते थे।
जी जी। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। I think uh, उसके बाद मुझे लगा कि पहली चार फिल्मों के बाद मुझे लगा कि कहीं मैं बहुत कंप्लेसेंट हो गया हूँ कंपनी में, मैं सिर्फ इन्हीं लोगों के साथ काम कर रहा हूँ, तो मुझे लगा कि मुझे बाहर जाके काम करना चाहिए। और uh, मैंने भट्ट साहब से बात भी की, तभी एक फिल्म चॉकलेट उस पर काम किया। मुझे बहुत दिक्कत हुई बिगनिंग में क्योंकि मैं बहुत सेफ़ एनवायरनमेंट में पला बड़ा था और एक बहुत ही सेफ़ एनवायरनमेंट था क्योंकि मेरे परिवार के सब लोग सेट पे रहते थे। पहली
और भट्ट साहब को आपने एक बैसाखी की तरह इस्तेमाल किया सहारा लेने के लिए हमेशा।
नहीं नहीं, कभी नहीं, कभी नहीं। डेफिनेटली एक उन्होंने बहुत गाइडेंस दी है मुझे फिल्मों में। जब मैं बाहर की फिल्में भी करता हूँ तो कहीं मैं उनसे गाइडेंस लेता हूँ। और उन्होंने, जैसे मैंने कहा, मेरी ज़िंदगी में एक, एक किस्म का एक, एक, एक दिशा दी है, एक डायरेक्शन दिया है, तो डेफिनेटली he is एक तरह से मेरे मेरे गॉड फादर रहे हैं। और अगर वो इंडस्ट्री में नहीं होते, अगर वो मैं, मेरे फैमिली मेम्बर नहीं होते, तो मैं शायद एक्टर नहीं बन, बनता। ये जो एक उन्होंने मुझ में ये एक जज्बा जलाया है और करवाया है मुझसे एक्टिंग, और उसके बाद I I got attach to it और मुझे करना था।
मुझे लगता है कि भट्ट साहब के लिए ज़रूर ऑडियंस को ताली बजानी चाहिए, उन्होंने आपको ऐसा करियर दिया।
Aap Ki Adalat में Emran Hashmi पर इल्जाम है कि ये हीरोइनों के साथ शरारतें करने से बाज नहीं आते।
इमरान, मेरे पास बड़ी लंबी लिस्ट है उन हीरोइनों की जिन्होंने शिकायतें की हैं। निशा कोठारी के साथ आपने the killer की शूटिंग के दौरान किसके नाम पर शरारत की थी?
जी।
अब जनता <laughs>
देखिए, लेकिन ये जो मैं शरारत करता हूँ, it is in good light. इसमें कोई
पहले बता तो दीजिए क्या शरारत की थी उनके साथ।
एक्चुअली पहला दिन था शूटिंग का किलर में, जहाँ पे आ, हमारा पहला फिल्म साथ में फिल्माया जा रहा था और वो बहुत डरी भी थी। जैसे मैंने कहा, Emran Hashmi का एक बहुत ही एक बुरा एक हीरोइनों के साथ एक इमेज होता है कि एक आ, पता नहीं भूत आ रहा है सेट पे। तो जब मैं सेट पे गया तो टू ब्रेक दी आइस मुझे लगा कि एक फ्रेंडशिप के लिए कहीं एक आ, मैंने फाइट फाइट मास्टर को कहा कि हमें एक एक्शन सीक्वेंस में इरफान खान आ, गोली चलाते हैं और वहाँ पे मैं उनको लेकर ज़मीन पे एक एक एक्शन सीन था, तो मैंने उन, उनको कहा कि उनसे कहो कि Emran Hashmi आपको लेकर जब आप ज़मीन पर जाओगे तो उसके बाद आपको किस करेगा। तो उसका उनका चेहरा इतना छोटा हो गया और उसमें I think and में तो किस थी, थी नहीं, लेकिन बस एक फ्रेंडशिप के लिए, एक ब्रेकिंग दी आइस के लिए हमें हमने किया था।
और सुना कि Mallika Sherawat से आपकी काफ़ी तकरार होती थी सेट पर।
नहीं, नहीं तो
जब किस करने गए तो उन्होंने कहा कि माउथ फ्रेशनर लगा के आओ।
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, नहीं ऐसी कोई बात नहीं। वेल कभी उनसे झगड़ा नहीं हुआ सेट के, जब मर्डर के टाइम पे जब शूटिंग चल रही थी तो बहुत अच्छे दोस्त थे और शूटिंग अच्छी तरह से गुजर गई। और बैंकॉक का जब हमने शूट किया था तभी एक पूरा यूनिट एक फैमिली की तरह था, ऐसे, ऐसे कभी झगड़े नहीं हुए। और कभी ये माउथ फ्रेशनर की बात मैंने, मेरी इमेज के लिए बहुत बुरा है, पता नहीं क्या कर रहे हैं आप।
चलिए मैं आपको, ये तो सिर्फ Mallika बता सकती हूँ उन्होंने आपको क्या कहा था, लेकिन अखबारों में जो छपा है, जो डिटेल्स मेरे पास में, जब फिल्म रिलीज हुई तब आप इस बात को लेकर के नाराज थे कि पूरी फिल्म की सफलता का क्रेडिट Mallika Sherawat ने ले लिया।
हाँ, देखिए, ये इंटेंशनली हमने फिल्म कहीं, मुझे मालूम था, I am intelligent intelligent enough to know कि जब फिल्म का जो एक प्रोटैगनिस्ट है उनकी लाइफ पे कहानी बन रही है, एक औरत की कहानी थी at the end of the day, तो मुझे पता था कि कहीं मेरा जो एक रोल था उसमें एक विलन का रोल था और कितनी माइलेज मुझे इस रोल से मिलेगी और कितनी माइलेज Mallika को मिलेगी। डेफिनेटली आई थिंक जब उन, उनकी कहानी है तो जाहिर सी बात है कि uh, जो क्रेडिट का हिस्सा है उसमें उनको थोड़ा ज़्यादा मिलेगा, लेकिन ऐसी बात नहीं, मैं भी I I benefited as much, मुझे काफ़ी बेनिफिट हुआ इस फिल्म से, मुझे uh, एक अवार्ड भी मिला और मुझे नॉमिनेशंस भी मिले हर अवार्ड में। तो मैं मैं ये नहीं कहूँगा कि सिर्फ Mallika ने ये लाइमलाइट ले ली, I think Anurag Basu की फिल्म थी।
लेकिन अगर आपकी Mallika से तकरार नहीं हुई तो उसके बाद Mallika Sherawat ने आपके साथ फिल्में करने से इनकार क्यों कर दिया?
देखिए, आप आपको उनसे ये बात पूछनी चाहिए, लेकिन उसके बाद शायद ऐसी फिल्म नहीं हुई क्योंकि कहीं रोल्स जो थे उस तरह लिखे नहीं थे या किसी स्क्रिप्ट में हम दोनों का स्क्रिप्ट उस फिल्म में रहना कुछ डायरेक्टर को ठीक नहीं समझा।
एक और हीरोइन का नाम मेरे पास में, अमीषा पटेल, उन्होंने तो आपके साथ काम करने से इनकार कर दिया। फोटो सेशन पर आपको तस्वीरें खिंचाते देखा और आप कितने बोर तरीके से तस्वीरें खिंचा रहे थे।
जी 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 जी, मैं बहुत बोर था तभी। मैं जैसे मैंने कहा मैं एक्टिंग नहीं करना चाहता।
अमीषा को देखकर बोर थे या अपने काम से?
दोनों। आ, नहीं, एक्चुअली मैं, मैं मेरा पहला फ़ोटो शूट था और आ, ये ये ज़िंदगी सफ़र एक फ़िल्म थी जो तनुजा चंद्रा डायरेक्ट कर रही थी और तभी मेरे एक्टिंग क्लासेस शुरू ही हुए थे। कुछ मैंने डेढ़ महीने चला गया था एक्टिंग क्लास के लिए और तभी भट्ट साहब का फ़ोन आया और उन्होंने कहा कि तुम्हें ये फ़िल्म करनी है। अरे क्या करनी है, मैं, मैं अभी अभी तो बहुत बाकी है वक्त, तीन तीन महीने बाकी हैं एक्टिंग कोर्स के। उन्होंने कहा कि नहीं, तुम्हें ये करना है और ये रोल तुम्हारे लिए ही है और तुम्हें ये करना पड़ेगा। तो आई बी ऑनेस्ट कि कहीं मैं थोड़ा, मुझ में झिझक थी, मुझे पूरी तरह से एक्टिंग की ट्रेनिंग तभी नहीं मिली थी, तो शायद मैं जब जब कैमरे के सामने गया था तो मैं थोड़ा रिलक्टेंट था, मैं थोड़ा अनकंफर्टेबल था, मैं बोर्ड नहीं था, मैं सिर्फ अनकंफर्टेबल था कैमरा कैमरे के सामने।
एक और बड़ी हीरोइन, आज उनका बड़ा नाम है, उन्होंने आपके साथ फिल्म करने से इनकार कर दिया था, बिपाशा बासु।
जी
उन्होंने कहा था इस साइज में थोड़ा छोटा है इसलिए।
जी जी जी।
देखिए, उनको लगा कि कहीं Emran Hashmi उनके कद में थोड़ा उनसे कमती है और उनको लगा कि शायद पेयरिंग ठीक चलेगी नहीं और ठीक लगेगी नहीं उस फिल्म में। लेकिन मेरा उससे कोई लेना देना नहीं है क्योंकि एक डायरेक्टर का
आपको ख़राब तो नहीं लग रहा कि मैं लोगों को बता रहा हूँ किस किस ने आपके साथ इनकार करने से इनकार?
नहीं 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 नहीं, नहीं मुझे ये एक्चुअली सच बात है, लेकिन आ, मुझे इस बात से कभी बुरा नहीं लगता है कि कौन मेरे साथ काम कर रहा है नहीं कर रहा है। एक मेरा सिर्फ एक एक एम होता है कि मैं एक पिक्चर कर रहा हूँ, एक रोल कर रहा हूँ, उसमें जितना जस्टिफाई करूँ उस रोल को निभा सकूँ। ये मैं ये नहीं देखता हूँ कि कौन काम कर रहा है मेरे साथ।
इसमें कितनी सच्चाई है कि अब आप हिट हो गए हैं, अब आप पॉपुलर हो गए हैं, नाम बढ़ गया है, स्टार बन गए हैं, <clears throat> तब बिपाशा या Mallika Sherawat ये अब आपके साथ काम करने को तैयार है, इनके साथ आप फिल्म साइन कर रहे हैं?
देखिए, मुझे तो लगता है कि कुछ उन दो दो सालों में मेरा कद थोड़ा बढ़ गया है, इसलिए वो अभी काम करना चाहती है मेरे साथ। <clears throat> शायद यही बात होगी और क्या होगा। पहले मैं मेरा कद थोड़ा छोटा था, अभी बढ़ गया।
और अब तो मैंने सुना कि जो हीरोइनें हैं वो आपको डराने भी लगी हैं। श्रेया का मैंने एग्जाम्पल पढ़ा, उन्होंने आपको एक भूतों की कहानी सुनाई है जोधपुर में एक सेट पर, और आप रात भर डरते रहे।
जी। एक्चुअली उन्होंने ये कहानी नहीं सुनाई थी, मैंने सेट वालों को सुनाई थी, क्योंकि एक एक हेरिटेज होटल था जोधपुर में और काफ़ी डरावना सा होटल था, तो मैंने बस पहले दिन ये वर्ड स्प्रेड कर दिया था और मेरी बात सुन के मैं ख़ुद डर गया था कमरे में। मैं कभी लाइट ऑन करके मैं कभी सोता नहीं हूँ, लेकिन जोधपुर में जो एक आवारापन का शेड्यूल था, पूरे पंद्रह दिन का शेड्यूल था, तो मैं हर रात को लाइट ऑन रख कर सोता था मैं, क्योंकि मैं खुद कहीं मुझे लगा कि मैं जब बात कर रहा हूँ किसी से भूत के बारे में बता रहा हूँ तो मैं खुद डर रहा हूँ। तो
एक बार पहले भी जब आपका एक गाना था झलक दिखला जा, इस गाने को लेकर गुजरात के गांव में ये रिपोर्ट आई थी कि वहाँ पर ये गाना सुन के भूत आ जाता है।
ये मैं बात से सही थी, अच्छी बात है ना, अच्छी बात है ये।
अच्छी बात आप कह रहे हैं, लेकिन मैंने सुना है आपको भूतों के नाम से भी डर लगता है।
नहीं, मैं थोड़ा सुपरस्टिशियस हूँ और डेफिनेटली आई थिंक इतना भी नहीं डरता हूँ।
मैंने सुना कि बैंकॉक में आपको ट्रेन में लोगों के सामने कपड़े उतारने पड़े तो आप काफ़ी घबरा गए थे,
एक्चुअली मैं नहीं घबरा गया था, लोग घबरा गए थे, क्योंकि क्या था कि ट्रेन की शूटिंग के वक्त एक ही बोगी में एक टाइम अलॉटेड एक स्लॉट था जिसमें हमें काफ़ी सारे सीन शूट करने थे। तो उसी शूटिंग के दौरान कहीं जब ट्रेन चली जा रही थी, लोग चढ़ रहे थे, उतर रहे थे, तो वो देख रहे थे कि ये आदमी सीन शूट कर रहा है, उसके बाद वहाँ जाके कहीं कपड़े बदल रहा है सब लोगों के सामने, क्योंकि वहाँ कोई टॉयलेट था नहीं और एक एक लोकल ट्रेन थी। तो आई थिंक लोग बहुत डर गए और आई थिंक दो बार कपड़े बदलने के बाद हम कुछ पाँच छः सीन कर रहे थे, उसके बाद पूरा बोगी खाली हो गया था क्योंकि कोई अंदर आया नहीं उस बोगी में उसके बाद।
और एक आदमी ने जाके पुलिस में रिपोर्ट भी लिखा दी थी।
जी।
क्योंकि ये एक्चुअली अलाउड नहीं था, हमने ऐसी शूटिंग की थी वहाँ पे क्योंकि हमें काफ़ी सारे सीन्स फिल्माने थे उस एक ट्रेन की बोगी में, क्योंकि एक ही दिन का एक अलॉटेड टाइम स्लॉट था।
और आप ज़्यादातर सीन तो कपड़े उतार के करते हैं, तो इसलिए।
नहीं, वो सीन कपड़ों के साथ था, ट्रेन का सीन।
Aap Ki Adalat में Emran Hashmi पर आरोप है कि ये अपनी इमेज बदलने की कोशिश कर रहे हैं।
इमरान, ये तो आप भी मानते हैं कि आवारापन के जरिए आप अपनी इमेज को बदलने की कोशिश कर रहे हैं। ये एक फिल्म ऐसी आई जिसमें आपने <clears throat> किस नहीं किया, ये एक फिल्म ऐसी आई आपने किसी के साथ छेड़छाड़ नहीं की, किसी की दूसरे की बीवी को नहीं भगाया।
जी। जी, मैं बहुत, मेरे लिए एक बहुत ही रिफ़्रेशिंग और नई बात थी कि इसमें मैं किसी और की बीवी को नहीं चुरा रहा हूँ या किसी स्कर्ट चेस का रोल नहीं प्ले कर रहा हूँ या किसी बदमाश कॉलेज स्टूडेंट का रोल नहीं प्ले कर रहा हूँ। तो ये मेरे लिए एक बहुत ही, एक किस्म से एक बहुत इंपॉर्टेंट फिल्म है और, और एक जो इमेज जो इससे पहले मैंने कहीं ख़ुद के लिए कायम किया था उसको तोड़ने की कोशिश की है। और I think it's high time, क्योंकि कहीं मुझे भी लगा एज एन आर्टिस्ट की आ, फिल्में देखने के बाद मुझे लगा कि कहीं Emran Hashmi फिर से वही चीज़ दोबारा कर रहा है, तो मुझे लगा
लेकिन भट्ट साहब ने आपको बी ग्रेड की फिल्मों का एक स्टार बनाया था।
जी।
अब आपको नहीं लग रहा कि आप उस इमेज को भी तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं?
डेफिनेटली।
उन्होंने कहा था कि ये गलियों का हीरो होगा, ड्राइंग रूम का नहीं।
आई थिंक uh, ये बात मैं भी मानता हूँ कि कहीं मासेस uh, का हीरो बनना मेरा एक, एक गोल था, एक मैंने अचीव किया था और रोल्स uh, का काफ़ी साथ रहा है उसमें। और uh, ये बात मुझे तभी पता चली जब मैं काफ़ी सारे प्रमोशंस के लिए गया था और एक था एक प्रमोशन जहाँ पे अब बम्बई के मल्टीप्लेक्स में जाया करता था और वहाँ पे प्रमोशन होता था, वहाँ मैं वहाँ डेफिनेटली हाउसफुल होता था, लेकिन ऑडियंस में कोई रिएक्ट नहीं करता था। लेकिन जब मैं या तो दिल्ली या अमरावती या कहीं छोटे शहरों में जाता था तो वहाँ पे एक जो उनका प्यार मुझे मिलता था, I think वो मैं ज़्यादा आई थिंक उससे खुश था। तो इसलिए मैं कहीं अपनी इमेज को मास, मास हीरो की इमेज में मोल्ड करना चाहता था। उसके बाद
तो उन हीरोइंस का क्या होगा जो इंतज़ार कर रही हैं कि किस करे और उनको भी सफलता मिले?
<laughs> नहीं, इसके बाद मैं कहीं दोनों को कहीं एक प्रोजेक्ट ये भी करना चाहता हूँ कि हाँ, गैंगस्टर फिल्म के बाद कहीं लोगों को पता चला कि ठीक है ये फिल्म सिंगल स्क्रीन में चली है, मल्टीप्लेक्सेस में चली है, और हाँ Emran Hashmi कहीं मल्टीप्लेक्स ऑडियंस में भी पेनिट्रेट हुआ है। उससे पहले मैं सिर्फ एक मास हीरो था।
लेकिन आपने अपनी इमेज बदलने के चक्कर में महेश भट्ट साहब का बहुत पैसा खर्च करा दिया। वो फिल्में पहले चार पाँच करोड़ में बनाते थे, ये फिल्म उन्होंने अठारह करोड़ में बनाई।
जी वेल, एक फिल्म की डिमांड थी क्योंकि ये फिल्म का एक कैनवस था, सिर्फ एक मल्टीप्लेक्स हीरो बनना नहीं, इस इसमें हमने एक ओवरसीज़ ऑडियंस को भी कैप्चर किया है इस फिल्म के साथ।
इंडिया के, हिंदुस्तान के अलावा हमने ये फिल्म यूके, यूएस, स्पेन, काफ़ी सारे शहरों में रिलीज़ की है। और ये एक बहुत ही कॉन्शियस डिसीजन था कि ये फिल्म एक एक कैनवस की फ़िल्म होगी, एक बड़ी फिल्म होगी। और I think Bhatt साहब और मुकेश जी ये पैसा तभी तभी भी खर्चा नहीं करते अगर उनको लगता नहीं कि इस फिल्म में स्कोप है। लेकिन इस फिल्म में डेफिनेटली एक स्क्रिप्ट स्टेज पे हमें लगा कि एक बहुत ज़्यादा स्कोप है और ये फिल्म एक बहुत ही एक्साइटिंग और रिच फिल्म है।
देखिए, सोलह फिल्मों में आपने जो चाहा वो किया, जितना उल्टा सीधा कर सकते थे किया, और अब एक फिल्म करके आप सोच रहे हैं इमेज बदल जाएगी। क्योंकि एक कहावत है ना कि नौ सौ चूहे खा के बिल्ली हज को चली।
वेल, काफ़ी हद तक हम सक्सेसफुल रहे हैं और इस फिल्म के साथ जब ये फिल्म रिलीज़ हुई थी और एक ऑडियंस का रिस्पॉन्स मिला है, बहुत पॉजिटिव मिला है, जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे उससे भी ज़्यादा पॉजिटिव रहा है। तो I think it's वो एक फिल्म ही होती है जो एक इमेज चेंज के लिए काफ़ी रहती है। और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि अभी मैं एक दूसरे इमेज में जाना चाहता हूँ, क्योंकि काफ़ी लोग कह रहे हैं कि Emran Hashmi अभी एक्शन भी कर सकता है, एक एक्शन इमेज बना ली है और एक्शन रोल्स करना चाहिए मुझे, लेकिन मैं उस इमेज में बैठना नहीं चाहता हूँ, मैं कुछ और इसके बाद अलग करना चाहता हूँ। और जहाँ तक कि हम हम चाहते थे, we have been successful with this film.
आपने बड़ी फिल्में की हैं, बड़े बजट के बाद फिल्में करने लगे हैं, आप सुना है कि आप पैसा भी आपको काफ़ी मिलता है, स्टार भी बन गए, लेकिन मैंने सुना कि एक आपकी आदत है, आप कंजूस बहुत है। अगर कोई कॉफ़ी पिलाने को भी कहे तो किसी दूसरे को कहते हैं भैया ले आना।
मैं मानता हूँ कि मैं थोड़ा, मैं इतना भी कंजूस नहीं हूँ, लेकिन आ, क्या होता है कि जब जब भी भट्ट साहब कुछ कहते हैं या किसी ऑफिस में कोई या तो कोई सेलिब्रेशन का एक मौका होता है, फिल्म हिट हो जाती है या कुछ हो जाता है, तो भट्ट साहब कहते हैं कि कॉफ़ी लेके जाओ, लेकिन तभी मेरे जेब में पैसे नहीं रहते हैं। तो ये नहीं है कि मैं कॉफ़ी नहीं खरीदना चाहता, मेरे जेब में जेन्युइनली पैसे नहीं होते तभी, क्योंकि मैं कहीं और से आता हूँ, शूटिंग से आता हूँ, I I don't carry the money with me.
ये पैसे किस पर खर्च करते हैं ये और बता दीजिए।
देखिए, मैं थोड़ा पैसों के मामले में थोड़ा अजीब हूँ, क्योंकि मैं I don't take that, मैं मेरे ज़्यादातर क्रेडिट कार्ड्स रहते हैं और कॉफ़ी उससे ख़रीदी नहीं जाती है, तो इसलिए शायद।
मुझे तो भट्ट साहब ने यह भी बताया कि एक फिल्म के रिलीज़ होने के बाद खुश थे, उन्होंने आपको किसी को पच्चीस हज़ार रुपये डोनेशन करने को कहा तो काफ़ी मुंह बना लिया था आपने।
नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। एक्चुअली जब भी फिल्म हिट होती है तो भट्ट साहब मुझसे एक रैंसम लेते हैं, एक एक तरीका का एक उनका एक गुरु दक्षिणा होती है और मुझे देनी पड़ती है गुरु दक्षिणा। तो काफ़ी सारे पैसे भट्ट साहब ने अंदर किए हैं और मैंने काफ़ी सारे पैसे भी दिए हैं भट्ट साहब को। ये बात भट्ट साहब ने आपको बताई नहीं है, ये
भट्ट साहब ने वो आपसे पैसे लेके, उन्होंने बताया कि आपसे पैसे लेके वो चैरिटी के लिए देते हैं।
वो तो आप कह, वो आप, आपसे यही कहते हैं ना, लेकिन वो कहीं और खर्चा करते होंगे।
आइए अब जनता से पूछते हैं आपसे जो सवाल पूछना चाहते हैं।
जिस तरह के रोल आप फिल्मों में करते हैं या जिस तरह के रोल आपको मिलते हैं, आपको नहीं लगता कि नौजवान पीढ़ी पर इसका बुरा असर होगा?
डेफिनेटली मुझे लगा, और कहीं छः महीने पहले कहीं मुझे शॉर्ट शूटिंग के दौरान लगा, जब मैं जोधपुर में शूटिंग कर रहा था और एक एक कपल, एक एल्डरली कपल आकर मुझसे कहने लगे कि हमारे बच्चे आपकी फ़िल्में देखना चाहते हैं, आपको पसंद करते हैं, आपके गाने पसंद करते हैं, लेकिन कहीं जिस किस्म की फ़िल्में करते हो आप वो देख नहीं पाते हैं। तो मुझे लगा कि कहीं एक ऑडियंस है जो मेरी फ़िल्में देखना चाहती है, जो नहीं देख पा रही है। लेकिन मैं ये कह सकता हूँ कि इसके बाद जो इस फिल्म के बाद रिलीज़ के बाद वो जो एक पुराना जो एक इमेज था वो बदल गया है, और ये वो एक सीरियल किसर का जो एक जो आपके बच्चे नहीं देख पाते हैं वो अभी देख सकते हैं, क्योंकि जो भी I think ये पहली फिल्म थी मेरी।
इमरान सबसे ज़्यादा बच्चे ही वो फिल्में देखते हैं।
<laughs> At least at least at least not in the theatre, शायद वीसीडी पर, लेकिन थिएटर में नहीं। लेकिन theatrical release as as my duty to the audience, I I think मुझे लगा कि uh, जो ये मेरी पहली एक्चुअली you certificate की फिल्म है, तो that is quite an achievement. इससे पहले सब ए सर्टिफिकेट की फिल्में की हैं मैंने।
आप क्या जनता को आज ये वादा करेंगे कि अब आप उस तरह के रोल नहीं करेंगे जिसको देख करके बच्चे बिगड़ जाएं?
हाँ डेफिनेटली, मैं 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 कह रहा हूँ कि मैं इसके बाद जो फिल्में कर रहा हूँ इसके बाद सब यूनिवर्सली एक्सेप्टेड फिल्म्स हैं और that's the way it's gonna be.
Yes girl, third row में।
इमरान, आप डांस करना कब सीखेंगे? आप जब भी कोई भी मूवी करते हैं उसमें हमेशा आपके एक ही एक्शन रहते हैं, या तो आपके हाथ पॉकेट में रहते हैं या ऊपर हिलते रहते हैं। तो आप ये बताइए आप डांस कब सीखेंगे?
या ये करता हूँ मैं।
जी।
देखिए, मैं शामक दावर से मुझे फेंक दिया था, तो थोड़ा वक्त लगेगा मुझे डांस सीखने में, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ, अभी डांस सीख रहा हूँ। अभी मैंने कुछ चार स्टेज शो भी किए थे। एक जो एक एक्टर के एक ख़ुद में मुझे एक, एक फियर था कि मैं नाच नहीं सकता हूँ, कहीं उसे ओवरकम कम करने के लिए मैंने स्टेज शोज़ भी किए हैं। और इस जो फिल्में कर रहा हूँ इसके बाद उसमें जो जो गाने फिल्माए जा रहे हैं उस पर डांस भी है। अभी ट्रेन जो रिलीज़ हुई थी उसमें वो अजनबी पे आ, मेरे, मेरे काफ़ी डांस के मूव्स थे।
ये बताइए कि डांस किस हीरोइन से सीख रहे हैं?
एक्चुअली किसी से नहीं, एक्चुअली मेरे एक कोरियोग्राफर हैं जो मुझे, उन्होंने काफ़ी मुश्किल से उन मुझे पटाया कि तुम नाच सकते हो और नाचना चाहिए तुम्हें, और मे, मेरे जो लिमिटेशंस को दिमाग में रखते हुए उन्होंने मुझे मूव्स दिए स्क्रीन पे।
तो आने वाली फिल्मों में हम आपको गानों पर नाचते हुए भी देख सकते हैं।
Most probably yes.
Sir, अब तक आपकी जितनी भी मूवीज़ आई हैं उनमें लाइक आपका अफेयर किसी शादीशुदा लड़की से है, किसी और की बीवी से।
जी जी।
इन फ्यूचर अगर आपको कोई ऐसी मूवी मिलती है जिसमें आपकी बीवी का किसी और से अफेयर हो, सो how?
How how deeply how deeply you will gonna do that role?
ये बात मैंने कभी सोची नहीं थी, लेकिन I will. ये बात मैंने कभी सोची नहीं थी, लेकिन अभी आपने कहा है तो डेफिनेटली मैं अपने डायरेक्टर और प्रोड्यूसर से कहूँगा कि ऐसी एक फिल्म लिखे और बनाए मेरे साथ।
जब इमरान ऐसे रोल करते हैं तो घर में बीवी से भी डांट पड़ती है या नहीं?
मिलती है, बहुत डांट मिलती है,
और आप जो सुधरे हैं उसमें उनका भी थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूशन है?
बहुत कंट्रीब्यूशन है, लेकिन कहीं वो मेरे वर्क स्पेस पे इंट्रूड नहीं, नहीं करती है। उनको मालूम है कि मेरा काम है और ये जो रोल्स करता हूँ, कहीं जो एक इमेज बन गया था मेरा उसके वजह से कर रहा था, और उनका साथ भी था कि इमेज तोड़ना चाहिए, if it's good for me, मेरे करियर के लिए ये बहुत ज़रूरी होगा। तो
Aap Ki Adalat में हमने मुकदमा चलाया फिल्म स्टार Emran Hashmi पर। हमने इमरान से पूछा उनकी सीरियल किसर की इमेज के बारे में, हमने इमरान से पूछा हीरोइनों के साथ उनकी शरारतों के बारे में, हमने इमरान से पूछा उनके आलसीपन और आवारापन के बारे में, और इमरान ने वादा किया कि वो अपने आप को बदल कर दिखाएंगे। वक्त है Aap Ki Adalat में आज की कार्रवाई पर आज के जज डॉक्टर विनय कुमार के फैसले का।
इमरान, अदालत अपना फैसला सुनाए उससे पहले अदालत एक प्रश्न आपसे करना पूछना चाहती है।
जी,
जैसे हमारे को पता लगा आप सबसे एक्सपीरियंस्ड किसर हैं, तो हम जानना चाहते हैं कि आपको किस अभिनेत्री के साथ काम करके सबसे अच्छा लगा और हमारे वकील साहब की।
किस करके या काम करके?
असल में इमरान वो थोड़े डिसेंटली पूछ रहे हैं, वो आपसे पूछना चाहते हैं किसको किस करके सबसे ज्यादा अच्छा लगा।
नहीं, वो किसकी बात की थी तो मैं पूछना था। देखिए, मैं इस इस सवाल का बस एक बहुत ही टिपिकल डिप्लोमेटिक जवाब दूंगा, क्योंकि क्या क्या है ना कि बहुत हीरोइन जो हैं बहुत सेंसिटिव होती हैं। अगर मैं एक का नाम लूँगा तो दूसरी सब चिढ़ जाएंगी, तो सभी के साथ।
और अदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि इमरान ने बहुत कम समय में बहुत प्रसिद्धि प्राप्त की है और ख़ासकर आज का रिएक्शन देखने के बाद मैं ये कह सकता हूँ कि युवा पीढ़ी के वो पसंदीदा अभिनेता हैं। इन्होंने समाज में जो भी हमारे आसपास कुछ हो रहा है उसे बहुत बखूबी पर्दे पे उतारा है। किरदार आपने कोई भी निभाया हो, उसके रंग में डूब के आपने उसको जीवंत किया है। किसिंग सीन्स, किसिंग दृश्य को लेकर आप हमेशा चर्चा में हैं और इसलिए अदालत आपको हिदायत देना चाहती है कि आप ज़रूरत, समय और स्थिति को ध्यान में रखकर ही ऐसे दृश्यों को पर्दे में दिखाएं और युवा पीढ़ी की भावनाओं को भड़काने वाले दृश्यों की अपेक्षा संयमित रहकर भावनाओं का प्रदर्शन करें। और हम इससे प्रसन्न हैं कि उन्होंने बड़े सहजता और सरलता से जवाब दिए और इनकी लोकप्रियता को देखते हुए हम इनको सब आरोपों से मुक्त करते हैं।
Emran Hashmi को आपकी अदालत में जनता के जन ने बरी कर दिया, लेकिन इमरान की बातों में कितनी सच्चाई है, अपने वादों पर कितने कायम रहते हैं, इसका असली फैसला आपको यानी जनता को करना है। हम आपसे मिलेंगे अगले सप्ताह एक नई शख्सियत के साथ, एक नया मुकदमा लेकर। तब तक के लिए नमस्कार।